Pyaaz ki Roti. हाय, मैं हूँ अनुपा और Sanjeev Kapoor Khazana में आप सबको welcome करती हूँ। चलिए बनाते हैं Pyaaz ki Roti. बहुत सिंपल है पर बहुत यूनिक recipe है ये मेरी, तो जल्दी से इसके इंग्रेडिएंट्स नोट कर लीजिए। दो कप आटा, तीन से चार हरे प्याज बारीक कटे हुए, तीन बड़े चम्मच हरा धनिया बारीक कटा हुआ, दो हरी मिर्च बारीक कटी हुई, एक छोटा चम्मच अजवाइन, नमक स्वाद अनुसार, सेकने के लिए तेल। Pyaaz ki Roti के लिए सबसे पहले आप प्याज ले लीजिए एक बोल में और इसके साथ हरा प्याज भी ले लीजिए और इसमें हमें मिलाना है नमक, क्योंकि हम जब इसमें नमक डालते हैं तब प्याज को पानी छूटता है और इसकी वजह से हम जब आटा मलते हैं तब पानी हम कम डालेंगे। अगर आप इसे नमक लगा के नहीं रखोगे तो आपका जो आटा है वो बहुत ज़्यादा सॉफ्ट हो जाएगा और फिर बेलने में दिक्कत आएगी। ये देखिए, जैसे ही नमक डाला वैसे प्याज को पानी छूटने लगा। अगर इसे आप और पाँच मिनट रखते हो तो सब पानी छूट जाएगा और इसके साथ हमारा जो आटा है जो हम मलेंगे वो बहुत ही अच्छी तरह से मल जाएगा। अब इसके बाद हम डालेंगे हरा धनिया। हरे धनिए के साथ हम डाल देते हैं इसके अंदर बारीक कटी हुई हरी मिर्च और हम डालेंगे इसमें अजवाइन। इसे अच्छी तरह से मिला लीजिए। अब एक डो मेकर में हम डाल देते हैं ये आटा। वैसे हाथ से मलने में कोई प्रॉब्लम नहीं है, पर अगर आपके घर में इस तरीके की कोई मशीन हो तो आप उसे यूज़ कर सकते हैं। और ये सारे जो इंग्रेडिएंट्स हैं, प्याज, धनिया, हरी मिर्च, ये सारा कुछ इसके अंदर डाल देते हैं। इसे धीरे-धीरे आप मलिए और पानी भी बिल्कुल थोड़ा-थोड़ा करके हम इसमें डालेंगे। पर पानी डालने से पहले हम इसमें डालेंगे थोड़ा सा तेल। चलिए, ये हो गया हमारा आटा रेडी। अब इसे निकाल लेते हैं और निकालने के बाद इस पे थोड़ा सा तेल लगा लेते हैं। इस तरह से थोड़ा सा ऊपर आप तेल लगा लीजिए और इसके अब हम इस तरह से पेड़े बना लेते हैं। ये जो Pyaaz ki Roti है ये थोड़ी मोटी बेली जाती है क्योंकि इसे पतला बेलना मुश्किल होता है। एक तो इसमें हमने काफ़ी सारा प्याज डाला रहता है, इसलिए ये बेलने के समय शायद थोड़ी टूट जाए, पर वो कोई प्रॉब्लम नहीं है। आप इसे थोड़ा सा मोटा बेलिए और बहुत ज़्यादा हाई हीट पे हम इसे नहीं सेकेंगे। चलिए अब इसे बेल लेते हैं। बेलने के लिए हमें चाहिए होगा थोड़ा सा सूखा आटा, हम इस तरह से छिड़क लेंगे। जो हमने पेड़े बनाए हैं इसे अभी हम बेल लेते हैं। छोटी-छोटी रोटियां बनाएंगे हम।
ये देखिए, जैसे मैंने आपको कहा कि जब आप बेलोगे तब साइड से एक क्रैक होगी, कोई प्रॉब्लम नहीं, बस आप इसे इसी तरह से बेल लीजिए। अगर तवा बड़ा हो तो साथ-साथ आप दो या तीन पराठे भी सेक सकते हैं। चलिए, तवा जो है अच्छी तरह से गर्म हो गया है। अब हमने जो ये रोटियां बेली है इसे सेक लेते हैं। सबसे पहले इसे अच्छी तरह से दोनों तरफ से हम सेक लेंगे। फ्लेम जो है वो एकदम मीडियम है, थोड़ी हमने धीमी रखी है ताकि ये जो Pyaaz ki Roti है ये एकदम करारी बन जाए। ये देखिए, सेकने के समय इसको इस तरह से आप थोड़ा-थोड़ा प्रेस कर लीजिए। अब हम इसके ऊपर थोड़ा सा तेल लगा लेते हैं और पलट लेते हैं। दूसरी तरफ भी हमें थोड़ा सा तेल लगाना है। वाह, ये देखिए, जब ये इस तरह से सेक जाएगी तब इसे आप निकाल लीजिए कोई प्लेट पे। चलिए, Pyaaz ki Roti तो रेडी हो चुकी है। आप इसे सर्व कीजिए गरम-गरम। वैसे ये टिफिन में तो बहुत ही बढ़िया लगेगी और इसे सर्व कीजिए चुंदा के साथ या कोई भी आपके मनपसंद chutney के साथ। पर recipe ज़रूर ट्राई कीजिए।